हेलो, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ना बैंक निफ्टी का चार्ट लगा के रखा हुआ है। अभी बैंक निफ्टी के अंदर ऐसी कौन सी इंपॉर्टेंट लेवल्स है हमारे लिए, क्या आपके पास यहाँ पे सीई का पोजीशन होल्ड में है या फिर आपके पास यहाँ पे पीई का पोजीशन होल्ड में है। अगर आपके पास यहाँ पे पीई का पोजीशन होल्ड है तो कहीं ना कहीं एक छोटा सा प्रॉफिट आपको तुरंत मार्केट के अंदर हो सकता है, अगर मार्केट हमारा गैप डाउन लगभग यहाँ पे ओपन होता है तो। क्योंकि जिस तरीके से मार्केट का यहाँ पे क्लोजिंग हो चुका है, जिस तरीके से मार्केट का रेजिस्टेंसेस यहाँ पे फेस हो रहा है, उस हिसाब से तो भी मार्केट एक डाउनफॉल का आपको एक्सपेक्टेशन किया जा सकता है। मार्केट्स हमारे इन लेवल्स के आसपास से रिवर्सल लेकर के ये वाले टारगेट्स भी हमें देखने मिल सकते हैं, जो कि हो सकते हैं 43,450 का। अभी हम देखेंगे कि ये कैसे हो सकता है, इसके पीछे का लॉजिक यहाँ पे क्या निकल के आने वाला है। उसके साथ में यहाँ पे देखिएगा, ये हमारा टोटली फ्री वाला टेलीग्राम चैनल है। अगर आपने इसके अंदर ज्वाइनिंग नहीं किया है तो यहाँ पे आकर के भी आप ज्वाइनिंग कर लीजिए। मॉर्निंग में भी यहाँ पे हमने लेवल अपडेट दिए थे जिसने लगभग 200 पॉइंट्स का तो ईजिली टारगेट हमें दे दिया था। अगर आपने अभी तक इसके अंदर ज्वाइनिंग नहीं किया तो आप भी इसके अंदर आके ज्वाइनिंग जो है वो डेफिनेटली हो सकते हो। अब उसके बाद में हम ये देखने वाले हैं कि यहाँ पे मार्केट्स के अंदर ऐसी वो कौन से लेवल से जहाँ से आपको एक नया सा ट्रेड देखने मिल सकता है। अभी अगर आप देखोगे तो मार्केट यहाँ से कंटिन्यूसली एक अपर साइड का व्यू देख रहा है। इसका मतलब क्या होता है, मार्केट यहाँ से जो पीई वाले हैं उनको एक तुरंत प्रॉफिट दे करके फिर शायद से वो ऊपर निकलने की अपनी कोशिश में जारी रह सकता है, मतलब कि सी साइड का अपना ट्रेंड कंटिन्यू वो कर सकता है। इसके पीछे का सिंपल सा लॉजिक क्या है ना, चलिए उसे समझने की कोशिश करते हैं एंड उसके पीछे का लॉजिक भी हम यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो हम यहाँ पे चार्ट को देख लेते हैं कि चार्ट हमारा किस तरीके से काम कर रहा है एंड चार्ट के जो सेंटिमेंट यहाँ पे है वो सेंटिमेंट हमें क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। अभी अगर आपने वो कल वाला वीडियो होगा जिसके अंदर हमने आपको क्लियरली अपडेट करके बता दिया था, जैसे कि हमारे यूट्यूब चैनल में अगर आपने नहीं ज्वाइन किया तो यहाँ पे भी ज्वाइन कर लीजिए, लाइव मार्केट के अपडेट्स आपको यहाँ पे मिलते रहते हैं। ओके, अब यहाँ पे अगर आपने वो वीडियो देखा होगा तो उसके अंदर हमने आपको क्लियरली अपडेट करके बताया था कि मार्केट्स के अंदर कहीं ना कहीं आपको कुछ टारगेट्स मिलने वाले हैं। अब वो टारगेट आपको कैंसिल लेवल्स पे मिलने वाले हैं। देखिए यहाँ पे आपको मैंने एक्सप्लेन किया था कि यहाँ पे हमारा अच्छा खासा जो है ट्रैपिंग मोमेंटम जनरेट हो रहा है। अभी ट्रैपिंग मोमेंटम कैसे जनरेट हुआ है वो आप समझो। पहले मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट यहाँ पे ट्रैप कर रहा है ये वाली लेवल्स पे, मार्केट यहाँ पे भी ट्रैप कर रहा है, यहाँ पे भी कर रहा है, यहाँ पे भी कर रहा है। मतलब जो बायर्स है एंड जो सेलर्स है उनमें कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन यहाँ पे क्रिएटेड है एंड इस कन्फ्यूजन की वजह से मार्केट अपना एक डिसाइड जो है डिसीजन पेंडिंग जो हम कहते हैं, एक साइड का ट्रेंड वो डिसाइड नहीं कर पा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा तो वेट करना पड़ेगा। एंड अगर आपने वो वीडियो प्रॉपरली देखा है तो उसके अंदर मैंने आपको कुछ ट्रेंड बताया था। मैंने आपको ट्रेंड कैसे समझाया था, मैंने आपको ये बताया था कि मार्केट के अंदर जो बायर्स है वो यहाँ पे अपने आप को एक ट्राई कर रहे थे, लेकिन जब तक मार्केट यहाँ पे गया तो सेलर्स उनके ऊपर हावी हो गए एंड मार्केट कंटिन्यूसली डाउनफॉल कर गया। उसके बाद भी मार्केट्स के अंदर यहाँ पे नए सेलर्स एंट्री कर रहे थे, लेकिन मार्केट्स कहीं ना कहीं ऊपर जा करके इन सभी का स्टॉप लॉसेस हिट करवा दिया था। ठीक है, तो ये तो हो गया लॉजिक अभी हमारा कि किस तरीके से मार्केट्स यहाँ पे ट्रैप कर रही है। ये देखिए मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे जो है कंटिन्यूसली ऊपर गया एंड जितने भी सेलर्स थे उन सभी का स्टॉप लॉसेस उसने हिट करवा दिया था।
एंड आज मार्केट ने क्या किया है वो हम समझने की यहाँ पे कोशिश करते हैं कि मार्केट का सेंटिमेंट आज कैसे रहा, मार्केट ने कैसे तरीके से सभी को ट्रैप किया। मार्केट अगर आप देखोगे तो यहाँ से आपको क्या नज़र आ रहा है, क्या मार्केट्स के अंदर आपको ये नहीं लग रहा कि मार्केट यहाँ से काफ़ी नीचे जाने के लिए रेडी हो रहे हैं एंड मार्केट ऐसे नीचे जाएगा? तो मार्केट जो है वो अपना रेजिस्टेंस लेवल्स को ब्रेक करता है एंड मार्केट ऐसे नीचे जाने की कोशिश करता है। और जैसे ही रेजिस्टेंस लेवल्स हमारे ब्रेक होते हैं तो मार्केट नीचे ही भी जाता है और यहीं से जब मार्केट नीचे जाता है तो यहीं पे बहुत से लोग ट्रैप हो जाते हैं। अब वो लेवल्स देखिए कौन से हैं, तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट लेवल्स थे ना, ये इंपॉर्टेंट जोन के पास में मार्केट ने बहुत लोगों को ट्रैप कर लिया था, क्योंकि यहाँ से मार्केट का मोमेंटम अगर देखोगे तो डाउनफॉल का मोमेंटम नज़र आ रहा था। एंड यहाँ पे जैसे मार्केट का डाउनफॉल होना लगा, मार्केट के अंदर पीई साइड का जो एंट्री है, सेलर्स एंट्री, वो काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे इंक्रीज हो चुका था। अभी जैसे यहाँ पे सेलर्स का एंट्री इंक्रीज हो चुका था तो बायर्स एक बार वापस यहाँ पे आकर के अपने आप को स्ट्रॉन्ग साबित कर दिए। अब यहाँ पे जो मैंने आपको लॉजिक एक्सप्लेन किया था थर्टी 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 का एंड जो एक टेन परसेंट का लॉजिक मैंने आपको एक्सप्लेन किया था प्रीवियस वीडियोस के अंदर, अगर आपने वो नहीं देखा तो जा करके देखिएगा, क्योंकि उसी लॉजिक के आज बेसिस पे आज यहाँ पे काफ़ी बढ़िया सा अपर साइड का भी ट्रेंड कैप्चर हो चुका था। क्यों हुआ था? क्योंकि पहले तो यहाँ पे डाउनफॉल का टारगेट बुक हो चुका था, यहाँ पे अपर साइड के टारगेट्स बुक हो चुके थे, तो फिर यहाँ पे मार्केट एक ट्रैप जोन का मूव के लिए वेट कर रहा था एंड मार्केट ने यहाँ पे सभी लोगों को ट्रैप कर लिया था। ठीक है, तो ट्रैप जोन का यहाँ पे मूव हो चुका था एंड यहाँ पे काफ़ी बढ़िया सा एक बाइंग साइड का अपॉर्चुनिटी भी मिल चुका था। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये कहीं ना कहीं एक बाइंग साइड की अपॉर्चुनिटी है एंड इसके भी जो सेटअप है ये सेटअप भी काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे काम कर गया था। अब ये सेटअप कौन सा है जिसके बारे में हम बहुत बार देख चुके हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हमारे ये काफ़ी बेहतरीन सा सेटअप है, यहाँ पे देखिएगा एंड यहाँ पे देखिएगा। तो हमारा जो यहाँ पे सेटअप निकल के आ रहा है तो ये सेटअप कहीं ना कहीं हमारा एक बॉटम नंबर वन यहाँ पे जनरेट होता है एंड यहाँ पे हमारा बॉटम नंबर टू जनरेट होता है, जिससे मार्केट एक कंटिन्यूसली अपने अपर साइड के टारगेट्स भी दिला देता है। तो अगर आप बॉटम नंबर टू से भी इसे कैप्चर करते हो, ठीक है, तो बॉटम नंबर टू से अगर आपने इसे कैप्चर किया होता तो लगभग सेवेंटी टू एटी पॉइंट्स के आसपास का टारगेट्स आपको मिल चुका होता। लेकिन ये लाइव मार्केट के अंदर कैप्चरिंग करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद में जब मार्केट यहाँ पे 80 टू 70 पॉइंट्स ऊपर जाने के बाद मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं एक नेगेटिविटी बनने लगी थी, जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो। इसी नेगेटिविटी को फॉलो करते हुए बहुत से लोगों का डाउनफॉल का पोजीशन बन चुका था एंड उसी डाउनफॉल के अंदर मार्केट्स ने ट्रैपिंग शुरू कर दिया था एंड यही वो ट्रैपिंग मोमेंटम था जहाँ से एक डाउनफॉल का एक्सपेक्टेशन किया गया था। पूरा रेड था एंड तुरंत मार्केट घूम के ऊपर चले गया था। ओके, एंड यहाँ से भी वापस अभी एक ट्रैप मोमेंटम ही जनरेट हो रहा है कहीं ना कहीं। अब देखिए लाइव मार्केट के अंदर जो भी अपडेट्स होते हैं वो आपको हमारे Free Telegram चैनल में मिलेंगे। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप भी यहाँ पे आकर के ज्वाइन हो सकते हो, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके साथ में जो हमारा Free Telegram चैनल होता है, फ्री यूट्यूब चैनल होता है, तो यहाँ पे भी आकर के ज्वाइन कर लीजिए। लाइव मार्केट के अपडेट्स आपको यहाँ पे मिलते हैं। एंड इस तरीके से मार्केट ने ट्रैपिंग मोमेंटम जनरेट किया था।
मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। थोड़ा सा मैं चार्ट को यहाँ पे जूम आउट कर लेता हूँ कि चार्ट को आपको देखने मिल जाएगा। मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट अपने एक जो लेवल के आसपास मार्केट घूम रहा है ना, उसी लेवल्स का मार्केट लगभग यहाँ पे सभी सेलर्स को ट्रैप करने की कोशिश कर रहा है एंड कहीं ना कहीं वो नए बायर्स को यहाँ पे एंट्री देने के मौके में नहीं है, ठीक है। तो एंट्री का मौका मार्केट्स नहीं दे पा रहा है एंड जो सेलर्स है वो भी अपने आप को जो है यहाँ पे स्ट्रॉन्ग साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। तो सेलर्स एंड बायर्स जब दोनों के दोनों अपने आप को स्ट्रॉन्ग साबित करने की कोशिश करते हैं तब हमें क्या करना पड़ता है, हमें एज ए बायर यहाँ पे थोड़ा बहुत इंटरेस्ट को अवॉइड करना पड़ता है, ठीक है। अगर इस केस में हम अवॉइड नहीं करते तो फिर जो सेलर्स होते हैं वो यहाँ पे स्ट्रांग हो जाते हैं एंड स्ट्रांग होने के साथ साथ ये सेलर्स लोग बायर्स लोगों को पूरा मार्केट से निकालने की कोशिश करते रहते हैं। तो इस केस में आपको कभी-कभी यहाँ पे जो है मार्केट से अवॉइड करना होता है एंड मार्केट के अंदर के जो ट्रैप मोमेंट होते हैं उसे भी आपको अवॉइड करना होता है। जैसे ही आप मार्केट का ट्रैप मोमेंटम अवॉइड करोगे तो आपको बढ़िया सा जो है एक अच्छा सा ट्रैपिंग मोमेंटम जनरेट होता हुआ दिख सकता है। ओके, तो इस तरीके से आपको यहाँ पे काफ़ी बढ़िया से प्रॉफिट अर्निंग भी जनरेट होता हुआ दिख सकता है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कौन सी है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेवल्स हमारे पास कौन से निकल के आ रहे हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे अभी के हिसाब से मार्केट्स के अंदर 43,720 के एक नए टारगेट के लिए हम जा सकते हैं। जैसे ही मार्केट इन टारगेट्स को हमें अचीव करता हुआ दिख सकता है तो फिर इसके बाद में अपर साइड के टारगेट्स जो रहेंगे 43,800 का रहेगा एंड उसके बाद में 43,710 एंड 43,630। और जैसे ही मार्केट्स इन लेवल्स के आसपास आएगा तो हमें मार्केट्स के अंदर निगेटिविटी देखने मिल सकती है और इस निगेटिविटी के हिसाब से जो है डाउनफॉल के टारगेट्स भी हमें देखने मिल सकते हैं। तो डाउनफॉल के टारगेट्स के लिए आपको रेडी रहना पड़ेगा लाइव मार्केट के अंदर। अगर कुछ चेंजेस यहाँ पे होते हैं तो वो आपको यहाँ पे मिलेंगे हमारे Free Telegram चैनल में, तो यहाँ पे आकर के भी आप ज्वाइनिंग कर सकते हो।